देश में कोरोना के बढ़ते प्रकोप के बीच अर्थव्यवस्था लगातार गर्त में जा रही है। तमाम सेक्टर आर्थिक मंदी से जूझ रहे हैं। भारतीय विमानन कंपनियों पर भी मुसीबत का बुरा प्रभाव पड़ा है। इसी बीच Rating Agency Crisil ने भी चौंकाने वाला अनुमान जाहिर किया है, जिससे विमानन सेक्टर की चिंता बढ़ना तय है। एक रिपोर्ट देखिए।
देश में कोरोना से निपटने के लिए केंद्र सरकार ने मार्च के आखिरी हफ्ते में पूर्णबंदी लागू की, जिससे इस मुसीबत के प्रसार को रोका जा सके। इस पूर्णबंदी में सब गतिविधियों पर रोक लगा दी गई। रेल और हवाई सेवा भी बंद कर दी गई, जिससे अर्थव्यवस्था भी डगमगा गई। हर सेक्टर को काफी नुकसान पहुंचा। विमानन सेक्टर पर भी पूर्णबंदी ने बुरा प्रभाव डाला, लेकिन जून में अनलॉक मोड की शुरुआत कर दी गई। उससे कुछ दिन पहले ही मई में घरेलू हवाई सेवा भी शुरू कर दी गई। लेकिन हालात अब भी नाजुक बने हुए हैं, जिसकी वजह से भारतीय विमानन सेक्टर की हालत खस्ता है। इसी बीच अब Rating Agency Crisil ने भी एक रिपोर्ट जारी की है, जिसने विमानन सेक्टर की चिंता और बढ़ा दी है। क्रिसिल के मुताबिक भारतीय विमानन कंपनियों को तीन वित्त वर्षों में एक लाख दस हजार करोड़ से एक लाख तीस हजार करोड़ के राजस्व का नुकसान होगा। Rating Agency Crisil ने बताया कि कोरोना से दुनिया भर में वीजा और यात्रा पर प्रतिबंध लगा है। घरेलू विमानन उद्योग पर इसका असर तीन साल तक रहेगा। क्रिसिल ने बताया कि फिलहाल इन कंपनियों का राजस्व स्वास्थ्य मुसीबत के पूर्व की अवस्था में आने की उम्मीद नहीं है। 2020 से 2022 तक इन कंपनियों को एक लाख तीस हजार करोड़ के राजस्व का नुकसान हो सकता है। अगर क्रूड के दाम 2021 में 38 से 42 डॉलर प्रति बैरल तक सीमित रहते हैं तो विमानन कंपनियों को थोड़ी राहत मिल सकती है। आपको बता दें कि विमान परिचालन के खर्च में 30 से 45 प्रतिशत हिस्सेदारी ईंधन की होती है। फिलहाल जो माहौल है उसमें चालू वित्त वर्ष में घरेलू विमान यात्रियों की संख्या में 40 से 45 प्रतिशत और विदेशी यात्रियों में 60 से पैंसठ फीसदी गिरावट का अनुमान है। गौरतलब है कि पूर्णबंदी के दौरान कई विमानन कंपनियां आर्थिक मंदी से जूझ रही हैं। ऐसे में कैसे विमानन सेक्टर को फिर से तेजी मिल पाएगी और कब, ये देखना होगा। DBLIVE ki report.